Mahindra की तरफ से अब फाइनली लॉन्च होने वाली है mahindra XUV300 facelift variant। नए फेसलिफ्ट की बात करी जाए तो ये गाड़ी आपको कई बार इंडियन रोड्स पर स्पॉट करी गई है। गाड़ी में अपडेट्स की बात करी जाए तो 5 स्टार एनकैप की रेटिंग, साथ ही साथ आपको 6 airbag on a standard model, ADAS की सेफ्टी बढ़ाई जा रही है। गाड़ी का फ्रंट लुक पूरी तरीके से चेंज करके new DRL headlamps, new DRL tail lamps और साथ ही साथ 17 इंच के डायमंड कटेड अलॉय व्हील्स भी देखने मिलने वाले हैं। इंटीरियर की बात करी जाए तो इंटीरियर में भी आपको मेजर चेंजेस देखने मिलेंगे। इस गाड़ी के राइवल्स की बात करूं तो ये गाड़ी डायरेक्ट राइवल करने वाली है न्यू किया सोनेट और न्यू Hyundai Venue जैसी गाड़ियों से। गाड़ी की लॉन्च डेट की बात करी जाए तो ये गाड़ी आपको मार्च 2024 में देखने मिल जाएगी। गाड़ी की स्टार्टिंग प्राइस सिर्फ 8.5 लाख रुपए रखी गई है और इसका टॉप एंड मॉडल तकरीबन 13 लाख रुपए तक जाएगा। इसका टॉप एंड मॉडल इतना महंगा इसलिए जा रही है क्योंकि आपको वाइड रेंज ऑफ ऑप्शन नजर आएंगे। अब बात करते हैं इस गाड़ी के लुक प्रोफाइल के बारे में। गाड़ी का फ्रंट लुक प्रॉपरली चेंज हो गया है, जिसमें आपको कर्व डीआरएल हेडलैम्प्स देखने मिल रहा है। उसके जस्ट बिलो आपको आपके प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने मिलेंगे। नीचे की तरफ आपको एक सिल्वर एक्सेंट में बफ्ड अप बम्पर और फ्रंट एडास भी देखने मिल रहा है। वहीं गाड़ी की साइड प्रोफाइलिंग में बात करूं तो आपको न्यू 17 बाई 16 इंच के डायमंड कटेड अलॉय व्हील्स देखने मिलेंगे। प्लास्टिक क्लैडिंग देखने मिल रही है, जिससे ये गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा रफ टेरेन में भी जाना आसान रहेगा। और ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स देखने मिल रही हैं। बैक साइड की बात करी जाए तो बैक साइड पे आपको एक स्ट्रिप एलईडी लाइटिंग देखने मिलेगी, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा सिमिलर दिखेगी आपकी न्यू Hyundai Venue से। ऊपर की तरफ आपको एक शार्क फिन एंटीना देखने मिल जाएगा और नीचे की तरफ आपको एक buffed up bumper silver accent में देखने मिल जाएगा। इस गाड़ी के कलर प्रोफाइल की बात करूं तो ये गाड़ी आपको बहुत अच्छे कलर फॉर्मेट्स में देखने मिलेगी, तकरीबन 6 से 7 ऑप्शंस देखने मिलेंगे। गाड़ी के डायमेंशंस की बात करूं तो गाड़ी की लेंथ रहने वाली है आपकी 3995 mm की, विड्थ हो जाएगी आपकी 1821 mm की और हाइट हो जाएगी गाड़ी की 1627 mm। गाड़ी की व्हील बेस की बात करी जाए तो वो रहेगा आपका 2600 mm। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करी जाए तो वो तकरीबन 209 mm का रखा गया है, जो कि राइवल कर सकता है न्यू टाटा नेक्सॉन फेसलिफ्ट से भी आराम से। चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ तो इंटीरियर में आपको मेजर चेंजेस देखने मिलेंगे। हो सकता है आपको न्यू डुअल एलईडी सेटअप देखने मिल जाए। ये कंफर्म है कि आपको एक 10.25 इंच का touch screen infotainment system with Apple CarPlay और एंड्रॉइड ऑटो देखने मिलेगा। 3 spoke steering wheel with steering mounted control देखने मिल जाएंगे। एक फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने मिलेगा। साथ ही साथ गाड़ी में इलेक्ट्रॉनिक सनरूफ का ऑप्शन देखने मिलेगा, वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन देखने मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको पीछे की तरफ भी अब और भी ज़्यादा हेडरूम और लेग रूम देखने मिलेगा। वहीं इस गाड़ी के इंटीरियर कलर फॉर्मेट्स की बात करी जाए तो ये आपको एक व्हाइट कलर जो कि काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहेगा आपका XUV700 से और इंटीरियर में अब आपको ब्लैक और वुडन फिनिश का काम भी देगी। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंजन प्रोफाइल की तरफ। गाड़ी के इंजन प्रोफाइल में आपको एक 1.2 लीटर का 3 cylinder turbo charge micro hybrid petrol engine देखने मिल रहा है, जो कि 108 bhp और 200 Nm का टॉर्क बना के देगा।
नेक्स्ट ऑप्शन आपको नजर आएगा एक 1.2 लीटर का turbo charge direct injection petrol engine, जो कि 130 bhp और 230 Nm का टॉर्क बना के दे रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन रहेगा पूरे सेगमेंट में। और अभी भी ये गाड़ी आपको एक 1.5 लीटर turbo charge 4 cylinder diesel ला के दे रही है, जो कि 115 bhp और 300 Nm का टॉर्क बना के देगी। गाड़ी के नए ट्रांसमिशन पेयरिंग की बात करूँ तो आपको न्यू मैनुअल गियर बॉक्स, एक ऑटोमेटिक गियर बॉक्स और एक new 6 speed DCT gear box भी देखने मिलेगा। अब चलते हैं इस गाड़ी की सेफ्टी प्रोफाइल के तरफ। वैसे तो महिंद्रा अपनी सेफ्टी के लिए काफ़ी मशहूर है और होना भी चाहिए। महिंद्रा की तरफ से ये पहली गाड़ी थी जिसको इंडिया में 5 स्टार की एनकैप रेटिंग देखने मिली थी और इसी गाड़ी में आपको पहली बार चारों टायरों में डिस्क ब्रेक देखने मिला था और ये इंडिया की वन ऑफ द सेफेस्ट गाड़ी का अवार्ड भी जीत चुकी है। और अब इस गाड़ी में और भी नई चीज़ें आएंगी, जैसे कि 6 एयरबैग होना स्टैंडर्ड मॉडल। सो अगर आप इस गाड़ी का बेस मॉडल भी लेने जाओगे ना तो भी आपको 6 एयरबैग तो इस गाड़ी में देखने मिल ही रहे हैं। अब नेक्स्ट चीज़ हो जाती है इस गाड़ी में आने वाला एडास, जो कि है एडवांस ड्राइविंग असिस्टेंट सिस्टम, जो आपको और आपकी फैमिली को इन केस ऑफ एक्सीडेंट बचाएगा। बट एडास आपको ना टॉप एंड मॉडल ही देखने मिलेगा, जिसके लिए मैंने आपको कहा था कि आपको वाइड रेंज ऑफ ऑप्शन देखने मिल रहा है ना। सो 13 और 14 लाख वाले ऑप्शन में आपको यही गाड़ी देखने मिलेगी, जिसमें आपको एडास भी बढ़ा दिया जाए, लग्जरी इंटीरियर भी दिया जाए, चारों टायर में डिस्क ब्रेक भी दिया जाए और साथ ही साथ लुक भी आपको बहुत अच्छा कर दिया गया है। बट इस गाड़ी के डिसएडवांटेज जो मैं बोलूँगा साइजिंग, कंपेरेटिवली ये साइजिंग इस गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हो जाती है आपकी न्यू किया सोनेट से, बट पता नहीं क्यों ये गाड़ी थोड़ा देखने में छोटी नज़र आती है। आपकी इसके पास एडवांटेज की बात करी जाए तो आपको एक बेटर इंजन देखने मिलता है, बढ़िया बिल्ड क्वालिटी देखने मिलती है। बस डिसएडवांटेज इस गाड़ी की डिलीवरी डेट में रहता है और फिर सर्विसिंग में रहता है।